जय जोहार, मैं हूं Tapesh Jain और हम लोग यहां पर वुमेन्स हेल्पलाइन 181 पे यहां पे हैं। हमारे साथ में मैनेजर Chhattisgarh की पूरी जो है मनीषा तिवारी जी है। बहुत ही सुलझी हुई और बहुत ही अच्छा व्यक्तित्व है। पिछले चार साल से 2016 से ये हेल्पलाइन पूरे देश भर में चालू हुई है। बहुत सारी जो प्रॉब्लम्स आती है और अच्छी बात है कि जो इनका एनजीओ है जिसमें आप डायरेक्टर हैं अमन सत्य जी, अ, अमन सत्य काटजू, उसने एक बड़ा सॉफ्टवेयर बहुत अच्छा डेवलप किया है कि जो प्रॉब्लम्स आ रही थी उनको देखे कि अलग-अलग डिपार्टमेंट से किस तरीके से कोऑर्डिनेट बेहतर हो सके, तो एक ऐसा सॉफ्टवेयर डेवलप किया है जो इंटीग्रेटेड प्लान है, उसको अगर देश भर में लागू कर दिया जाए तो बहुत सारी समस्याओं का समाधान भी हो जाएगा। और जो जो केसेस हैं जो पेंडिंग रहते हैं, पेंडेंसी जिसकी बढ़ते जा रही है, हर दिन दस केस आते हैं यहाँ पर, तो दस केस आते हैं यहाँ पर, अगर उनकी पेंडेंसी है तो धीरे-धीरे कम होगी और त्वरित न्याय भी मिलेगा। मनीषा जी आपका स्वागत है। कैसे लगता है ये इंटीग्रेटेड प्लान जो बनाया है आपने, सॉफ्टवेयर बनाया, इसके बारे में क्या कहेंगे आप?
धन्यवाद तपेश जी आपका। अ, ये जो इंटीग्रेटेड सिस्टम है हमारा, एक तो टेक्निकल सिस्टम है और हमारे काम करने का भी तरीका जो है वो हम लोग कोशिश करते हैं कि वो पूरा इंटीग्रेटेड तरीके से वो काम हो, जिसमें जो भी कंसर्न्ड एजेंसी है वो अ, अपनी अपनी जो उनकी जो अकाउंटेबिलिटी है, जो जिम्मेदारियां हैं, उसको वो अ, निश्चित समय पर कंप्लीट पूरा करती जाएं, ताकि जो ज़रूरतमंद औरतें हैं, जो महिलाएं हैं, उनको चक्कर न काटने पड़े एक जगह से दूसरी जगह, दूसरी जगह से तीसरी जगह। तो मैं ये बताना चाहती हूँ कि जो विमेन हेल्पलाइन Chhattisgarh में 181 विमेन हेल्पलाइन काम कर रहा है, वो वो एक तरीके से रिप्रेजेंट करता है ज़रूरतमंद औरतों को, संकटग्रस्त औरतों को, ना कि उनके मामले को रेफ़र करता है। तो जो भी एजेंसी है हमारे, या तो पुलिस है या जुडिशरी है या कोई डिपार्टमेंट है, गवर्नमेंट है, तो हम खुद उसके मामले को लेकर के वहाँ तक जाते हैं। उसी तरीके से, उसी आर्टिकुलेट वे में हम उसकी मैनर में हम उसके उनकी आवेदन को तैयार करते हैं और वहाँ तक रखते हैं। क्योंकि हम लोगों ने ये देखा है कि महिलाएं जो यहाँ पर फ़ोन करती हैं, जो या तो ऐसे भी अप्रोच करती हैं खुद से आकर के, तो उन ये सबसे बड़ी दिक्कत जो है वो हम लोगों हम लोगों ने महसूस की है कि उनको पता नहीं होता है कि उनको बताना क्या है, उनके साथ जो घटना हुई वो किस, वो जो क्रिमिनल एक्ट था वो क्या था, और इस इस मामले में वो कहाँ जा सकती हैं, किसको क्या बता सकती हैं, क्या ज़रूरी है बताना, क्या गैर ज़रूरी है बताना। तो हम हम उनको हर लेवल पे शुरुआत से लेकर के जब तक उनका उनके मामले का तार्किक समाधान नहीं होता है, जब वो जब तक वो खुद नहीं बोलती हैं मुझसे मुझे आपसे मदद मिल गई, हम मुझे जो न्याय चाहिए था वो मिल गया, अब मैं आपसे कोई सहायता नहीं चाहती, तब तक हम उनके साथ ही बने रहते हैं, चाहे वो कोई भी जगह हो, चाहे वो सड़क हो, ये वो घर हो, वो जुडिशरी हो, वो पुलिस हो, वो डिपार्टमेंट हो, कोई।
बहुत अच्छी बात है कि महिलाओं पर लगातार अत्याचार की घटनाएं बहुत ज़्यादा समाज में अभी हो गई हैं और उनको हेल्प की ज़रूरत होती है, तो इसीलिए ये हेल्प जो हेल्पलाइन 181 काम करता है कि किसी भी तरह का, चाहे घरेलू हो, चाहे ऑफिस में काम कर रहे हो या पब्लिकली हो, किसी भी तरह की समस्या उनके साथ में आती है, दिक्कतें का सामना करनी पड़ती है, वह वो 181 से करती हैं। 181 ने जो अभी इंटीग्रेटेड आपने मनीषा जी ने बताया कि वो सारे के सारा सिस्टम पुलिस में जा रहा है या फिर अस्पताल में जा रहा है या फिर जुडिशरी के पास में जा रहा है, तो उसमें एक नोट शीट एक ही केस का पूरा का पूरा डिटेल होता है, बार बार देखने की ज़रूरत नहीं पड़ता है, वहीं पर एविडेंस भी क्रिएट हो जाता है। मनीषा जी, आप देख रहे होंगे 4 साल में कितने केस करीब हो गए होंगे आपके पास में?
चार साल में हमारे पास आठ हज़ार मामले हैं। बहुत सारे मामले जो हैं वो क्लोज़ भी हो जाते हैं। क्लोज़ हम नहीं करते हैं, महिला खुद बोलती है कि आप मुझे आपसे हेल्प अब नहीं चाहिए, मुझे हेल्प मिल गई, या तो फिर ये बोलती हैं अब मैं अपने मामले को वापस लेती हूँ, मुझे कोई हेल्प नहीं कहीं से मिल रही है, अब मैं नहीं दौड़ सकती पुलिस के पास, अब मैं नहीं दौड़ सकती रोज़ रोज़ न्यायालय। अब तो उनको कन्विंस तो करने की कोशिश हमारी पूरी होती है, लेकिन जो जब वो एक, एकदम से होस्टाइल हो ही जाती हैं, एक, एकदम से आ, आ, मतलब डीमोरलाइज हो जाती हैं, तो फिर उसके बाद वो बोलती ही हैं कि नहीं बस रहने दो, अब मुझे कुछ नहीं चाहिए, ठीक है। ऐसे भी मामले हमारे पास आए हैं। तो आ, वो उस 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 मामलों मामले को क्लोज़ करने में हम लोगों को बहुत तकलीफ़ होती है, बहुत दुख भी होता है। लेकिन मैं एक बात ये बताती हूँ उनको कि देखिए, मामले मामले क्लोज़ होने का मतलब सिर्फ इतना होता है हमारे पास कि उन्होंने कह दिया कि अब मैं आपको रोज़ रोज़ फ़ोन नहीं करूँगी इस विषय में, अब मैं नहीं चाहती आगे कोई आपका सपोर्ट या फिर किसी भी डिपार्टमेंट किसी किसी का भी सपोर्ट जहाँ मेरा मामला गया है। लेकिन हम उनको क्लोज़ करते समय ज़रूर ये बात बोलते हैं कि आपकी केस की फ़ाइल हमारे सिस्टम में ही रहती है, हमारे आर्काइव में रहती है, और जैसे ही वो फ़ोन कर, कर करेंगी फिर आज आज करें, कल करें या पाँच साल बाद, दस साल बाद करें, वो उनके नाम से उनकी केस फाइल ओपन हो जाएगी और अगर वो प्रोसेस शुरू हो जाएगा।
दोबारा से फिर से प्रोसेस शुरू हो जाएगा।
तो ऐसे हैं। तो आठ हज़ार मामले लगभग हमारे पास अभी आ गए हैं जिस पर हम लगातार काम कर रहे हैं।
जी जी। समाज में सोच कैसे बदल बदल सकते हैं कि बेहतर समाज की हम लोग एक निर्माण कर सके कि महिलाओं पर इस तरीके के अत्याचार, चाहे घरेलू हो चाहे फिर पब्लिकली हो या किसी और तरीके से, कैसे उस पर रोक लगा सकते हैं?
तो <clears throat> देखिए, अगर सिर्फ महिला हिंसा की बात करें तो बहुत ज़रूरी है कि जो एक तरीके से जेंडर जस्टिस वाला आ, आ, वाले जो व्यवहार हैं, उन व्यवहारों पर हम बचपन से ही आ, अपने घरों में बातचीत करें। आ, हम हमारा खुद का व्यवहार ऐसा हो जहाँ पर हम किसी तरीके का आ, वो जो सामाजिक लिंग और या फिर जेंडर की बात को लेकर के कोई इस तरीके का डिस्क्रिमिनेशन ना रखें, या वो हमारा घर हो या वो हमारा बाहर हो। तो ये घर से ही शुरुआत होनी चाहिए सबसे पहले, और यही ज़रूरी है। दूसरी चीज़ ये है कि मैं ये देखती हूँ कि उन घरों में भी जो माँ बाप बन चुके हैं, ठीक है, वो उनको, वो उन्होंने कभी इस तरीके की चर्चा देखी नहीं, सुनी नहीं, वो अखबार नहीं पढ़े, वो स्कूल नहीं गए, वो नहीं उनकी उन, उनका सेंस वहाँ तक डेवलप नहीं किया, क्योंकि उन, वो उसी सोसाइटी में रहे। तो हम जैसे जो लोग हैं जो इन विषयों पर काम कर रहे हैं, ज़रूरी है कि वहाँ तक पहुँचें और उनको बताएं कि सही क्या है और गलत क्या है और उनको क्या सोचने की ज़्यादा ज़रूरत है।
बहुत अच्छी बात है। हम बचपन से ही अगर लड़के और लड़की पे का भेद ख़त्म कर दें, लड़कों को भी बराबर बताएं कि बेटे ये जो आपकी बहन है या जो लड़कियां होती हैं उनका भी उतना ही अधिकार है जितना आपका है, उनका भी सम्मान करना चाहिए। उनके प्रति सम्मान की दृष्टि अगर लेके आएंगे तो समाज की सोच बदलेगी। आपने समय दिया, इसके लिए धन्यवाद। मेरे साथ में Dinesh Sahu जी भी है, उनका धन्यवाद। जय जोहार, जय Chhattisgarh.